पुनम आए पुनम तुम जाक्री है ना पुनम सच बो ये मेरी बहन मेरी स्वीचार तुम्जा कर रही है ना किसी ने तरे इन्स्टागराम पर फेक पोस्त दाला है ना आई नौ आज शाम को तू आएगी और तू कहेगी चटरा मैं तुम्जा कर रही थी चड़ा चड़ा मैं तमजा कर रही थी पुनम कहेगी गाइज मुझे अभी भी यकीन ही हो रहा है कि ये न्यूज सच है क्या आप लोग कह रहें बट अभी मुझे नहीं पता है मेरे हाथ पहर कहां पर उसको फोन करने के लिए मैं अभी उसे फोन करूंगी आई डून नो ये न्यूज सच है क्या है आई रियली डून नो ना आई पुनम तो मजाद कर रही है ना पुनम सच बोल इंस्टाग्राम और मुझे शॉकिंग न्यूज मिला क्या ये बात सच है क्या इस गुड़ सोल मैं उसको अस्बन को फोन करूंगी सच बात क्या है सर्वाइवर कैंसर था या कोई और बात है सस्पेंस हुआ है सो आम आम शॉक्ट मैं तो अभी उठी हूं और तुरंट लाइव आ गई मुझे नहीं पता ये सब क्या हो रहा है पुनम वस गुड़ फ्रेंड अफ माइन बहुत अच्छी मेरी फ्रेंड थी अभी लास्टी मेरी उससे बात हुई थी एक फंक्शन में हमको जाना था साथ में हम गए थे आवर्ड नाइट में यखीन नहीं हो रहा है मुझे सच मुच यखीन नहीं हो रहा है मेरे में हिम्मत भी नहीं कि मैं उसको वाटसप करूँ राहुल मुझे हिम्मत ही नहीं कि मैं उसको अभी मेरे पास वाटसप नंबर है उसका कि मैं उस अभी कॉल करूँ मुझे हिम्मत नहीं है उसको कितने उसके बड़े-बड़े सपने थे लेकिन उसने मुझे कभी ये जो सर्वाइकल कैंसर था उसने मुझे कभी शेर नहीं किया किया होता तो मैं उसको healing prayer कर आँ पुनम मजाग तो नहीं कर रहे है न पुनम तुम हमारे साथ तुम कहा हो पुनम message me तुम मेरे follow में हो भारती welcome राहुल वैद्य रूबी जितने भी मेरे दोस्त है welcome guys I'm very tense के मेरी friend पुनम ये बाद सच मुच सच है क्या so young you know पुनम मजाग तो नहीं कर रहे है न पुनम तुम हमारे साथ तुम कहा हो पुनम message me तुम मेरे follow में हो यकीन ही हो रहा guys इसलिए guys जिंदगे में किसी भी type का stress मत लो she was just I've heard 32 I don't know उसके कितने ambitious से उसने शादी करी थी तभी भी उसने मुझे बताया था डाइवोज लिया तभी भी बताया वो अकले रहना चाहती थी इस जीवन में उसके बड़े बड़े सपने थे big films big award night big fashion shows मैं पुनपांडे के साथ अभी एक videos भी करने वाली थी मुझे अभी भी यकीन नहीं हो रहा है मुझे नहीं लग रहा है यह सच है शाश जिनको जाना चाहिए वो चले नहीं जाते हैं जाना तो किसी को भी नहीं चाहिए कि खुदा हर किसी को सुधरने का मौका देता है अपनी गलतियों पे माफी मांगने का मौका देते हैं बट गाइस जो आपको अच्छा लगे आपको वो करना चाहिए कि वोपली से बट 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 इस ओनली वन लवाइफ टेड मीह मुझे उसका एक डायलोग हमेशा याद आता है कि वो मर्सरीज और मैं नेनो ना कार हो नेवर मायंड मैं माय फ्रेंड पुम्ह taraf लेंवर क्रूजınız फूंद है तई लाइंड क्रूज अजिए तू लेंबोगीनी सरे build मैं फ्रेंड पुनम और मैं चोटी सी नैनो कार हूं हां मैं हूं मैं रिक्षा हूं मैं बस हूं मैं टेक्सी हूं लास्ट एक इवेंट में मुंबई में थी मुझे उसकी एक चोली उसने पहनी थी फाशन शो में रोहित के उसमें वो मुझे बहुत पसंद आई तो मैंने बहुत जल्दी भेज उसने बहुत एड्रेस भेज तो एड्रेस मैंने बेजा उसने मुझे अपने मेरे लिए इमीडेटली वो घागरा चोली भेजा गाइज अभी सच्चा ही पता नहीं है रेस्ट इन पीस आप लोग कह रहें बट अभी मुझे नहीं पता है मेरे हाथ पैर कहां पर उसको फोन करने के लिए मैं अभी उसे फोन करूंगी यह न्यूस सच है के क्या है आई रियली डून नो मैं तो दुबई में हूँ यह मेरा हाउस है दुबई में आलिशान मकान है मेरा बालकनी है आई विश यह न्यूस रॉंग हो आई विश अभी लॉक अप में भी गई थी वो मुझे हमेशा कहती है राखी तु जितनी ब्रेव है तुझ में जितनी एनरजी ताकत है मीडिया का सामना करती है दुनिया का सामना करती है मैं नहीं कर सकती मुझे भी थोड़ा सिखाना मैंने का सिखाना का क्या है मैंने इतनी ठोकरे खा के धक्के खा का के यहां पे मैं आई हूँ परमेश्वर एकी है खुदा अल्ला बापिता सबको एकी जीवन चांद सूरज सबको एकी जीवन मिला है तो एकदम बिंदाज जुने का है की नहीं दोस्तो अरे पंडीत तुझे मैं पटक पटक के मारू यहां मैं पुनम की बात कर रही हूँ मुझे पुछ रहा तुमारी नेक्स फिल्म कौन सी है अरे कोई पास्ट वे हो गया तो उसके दर्द में खड़े रहो तो वो किसी के लेने देने में नहीं थी पुनम किसी से लफड़े जगड़े भी नहीं करती थी वो से मुझे ही थोड़ा बहुत मुझे ही पंगे लेती थी but it's ok मैंने तो कब से उसको माफ कर दिया और वो मेरी दोस्त है आज वो मेरी दोस्त है अच्छी वाली दोस्त और मैं खुदा को कहती हूँ, खुदा ये न्यूस गलत हो